आज का पाठ है galta loha। पाठ को पंक्ति दर पंक्ति समझने की कोशिश करेंगे और साथ ही शुरू करते हैं पाठ को समझने की। मोहन के पैर अनायास ही शिल्पकार टोले की ओर मुड़ गए। मोहन जो है इस पाठ का मुख्य नायक है और यहीं से कहानी की शुरुआत होती है कि मोहन के जो पैर हैं अनायास, अनायास ही यानी बिना कुछ सोचे समझे ही शिल्पकार टोला जो है वहां पर उस ओर मुड़ पड़ते हैं। यानी मोहन जो है वो बिना सोचे समझे शिल्पकार टोले की ओर चल पड़ता है। उसके मन के किसी कोने में शायद धनराम लोहार के आफर की वह अनुगूंज शेष थी और उसके मन में कुछ न कुछ बातें चल रही थी और उस बात में ये धनराम लोहार जिसके आफर की आवाज़ जो है उसके कानों में गूंज रही थी, शेष रह गई थी, बच गई थी, जिसे वह पिछले तीन चार दिनों से दुकान की ओर जाते हुए दूर से सुनता रहा था। और जब भी उसके दुकान की तरफ से निकलता तो वो अनुगूंज उसके कानों में रह जाती और शेष रह जाती, जिसके बारे में वो सोचता रहता। निहाई पर रखे लाल गर्म लोहे पर पड़ती हथौड़े की धप धप आवाज, ठंडे लोहे पर गलती चोट से, ठंडे लोहे पर लगती चोट से उठता ठनकता स्वर और निशाना साधने से पहले खाली निहाई पर पड़ती हथौड़ी की खनक, जिन्हें वह दूर से ही पहचान सकता था। तो अभी हमने पढ़ा कि मोहन जो है बिना सोचे समझे शिल्पकार टोले की ओर चल पड़ता है और उसके मन में वह अनुगूंज शेष रह जाती है धनराम लोहार के आफर की, जिसे वो वहां से जब भी गुजरता दुकान के सामने से तो उसे देखता और सुनता भी। निहाई, निहाई लोहे का वह टुकड़ा है जिस पर लोहे को गर्म करके उसको पीटा जाता है एक नया आकार देने के लिए। तो निहाई पर रखे लाल गरम लोहे, लाल गरम लोहा जिस लोहे को आग में बहुत तपाया गया हो नरम करने के लिए, जिसे कि उसे पीट पीट कर एक नया आकार देकर कुछ भी नया बनाया जा सके। तो निहाई पर रखे लाल गरम लोहे पर पड़ती हथौड़े की धप धप आवाज, ठंडे लोहे पर लगती चोट से उठ, उठता ठनकता स्वर, और जब ऐसी आवाज होती है तो वहां पर लोहा लोहे से टकराता है और खन खन की आवाज आती है। और निशाना साधने से पहले खाली निहाई पर पड़ती हथौड़ी की खनक, जिन्हें वह दूर से ही पहचान सकता था, और दूर से ही इन आवाजों को सुनकर मोहन जो है इन्हें पहचान जाया करता था। लंबे बेंत वाले हसुए को लेकर वह घर से इस उद्देश्य से निकला था। हसुआ जो कि, आ, फसल काटने के काम आती है, लंबे बेंत वाले हसुए की बात हो रही है यहाँ पर। लंबे बेंत वाले हसुए को लेकर जब मोहन अपने घर से इस उद्देश्य से निकलता है कि वह अपने खेतों के किनारे उग आई कांटेदार झाड़ियों को काट छाट कर साफ कराएगा। बूढ़े वंशीधर जो कि मोहन के पिता हैं, बूढ़े वंशीधर जी के बूते का अब ये सब काम नहीं रहा, यानी कि मोहन के पिताजी जो है अब ये सब काम नहीं कर सकते। यानी कि खेतों का काम करने वाले लोग जो छोटे-मोटे खरपतवार जो निकल आते हैं उनके खेतों में, उनकी कटाई छटाई करते रहते हैं क्योंकि वो सारा पोषण जो है छीन लेते हैं।
इसी काम को करने के लिए जब मोहन जो है अपने बेत वाले हंसुए को, लंबे बेत वाले हंसुए को लेकर निकलता है तो उसमें कुछ उसे समस्याएं दिखाई देती है जिसके लिए उसे लोहार के पास जाना पड़ता। यही क्या, जन्म भर जिस पुरोहिताई के बूते पर उन्होंने घर संसार चलाया था वह भी अब वैसे कहाँ कर पाते हैं। यहाँ पर बूढ़े वंशीधर की बात हो रही है जो कि मोहन के पिता हैं। उन्होंने सारा जीवन जो है पुरोहिताई की है, यानी पंडिताई की है, और उसी के आधार पर जो कमाई होती थी उससे उन्होंने अपना घर संसार चलाया, और वो भी जो है अब उस तरीके से नहीं कर पाते हैं। यजमान लोग उनकी निष्ठा और संयम के कारण ही उन पर श्रद्धा रखते हैं। यजमान जो भी लोग अपने घरों में पूजा करवाना चाहते हैं वो यजमान होते हैं, और यजमान लोग जो हैं बूढ़े वंशीधर जो कि बहुत ही निष्ठा से काम करते हैं, तन्मयता से, संयम से काम करते हैं, और इसी निष्ठा और संयम के कारण ही वो उन पर बहुत विश्वास रखते हैं, श्रद्धा रखते हैं, जिसकी वजह से उनसे ही वो पंडिताई या फिर पूजा के जो काम थे वो उन्हीं से कराया करते थे। लेकिन बुढ़ापे का जर्जर शरीर, जर्जर शरीर यानी कमजोर शरीर, अब उतना कठिन श्रम, इतनी मेहनत और व्रत उपवास नहीं झेल पाता है। सुबह सुबह जैसे उसने सहारा पाने की नीयत से ही उन्होंने गहरा निश्वास लेकर कहा था। सुबह सुबह की ही बात है, बूढ़े वंशीधर जो हैं वो कहते हैं सहारा पाने की नीयत से कि अब शरीर तो बूढ़ा हो गया है, अब जो है उसे लगता है कि बेटे के सहारे की अब जरूरत जो है आन पड़ी है। आज गणनाथ जाकर चंद्रदत्त जी के लिए रुद्री पाठ करना था। अब पिता जो है बेट, अपने बेटे मोहन से कह रहे हैं कि गणनाथ जाकर चंद्रदत्त जी के यहाँ रुद्री पाठ करना था। रुद्री पाठ यानी शिव जी की भक्ति में जो मंत्र जाप होता है उसे रुद्री पाठ कहते हैं। अब मुश्किल ही लग रहा है, यह दो मील की सीधी चढ़ाई अब अपने बूते की नहीं, एकाएक ना भी नहीं कहा जा सकता, कुछ समझ में नहीं आता। अब वो कहीं ना कहीं ये हिंट दे रहे हैं कि शायद लड़का ही जो है उनके अपने इस काम को आगे बढ़ा सके। मोहन उनका आशय ना समझता हो ऐसी बात नहीं। मोहन ये सभी बातें समझ रहा है कि पिता ये बातें क्यों कह रहे हैं, जिससे कि पिता का ये काम वो जो है अब खुद संभालने लगे और ये जो पुश्तैनी काम है उसका वो संभालने लग जाए। लेकिन घर के हालात जो है वो इस तरह के क्यों हो गए हैं ये सभी जानते हैं। पुरोहिताई से इतनी कमाई नहीं होती है कि लोग जो है बहुत ही बेहतरीन जिंदगी जी सकें, और इसी चल इसी के चलते उन्होंने मोहन की पढ़ाई के लिए बहुत कुछ करने की कोशिश की, जो कि आगे पाठ में पता चलेगा, लेकिन उसके साथ किस तरीके से उल्टा हो जाता है। मोहन उनका आशय नहीं समझता हो ऐसी बात नहीं, लेकिन पिता की तरह ऐसे अनुष्ठान कर पाने का ना उसे अभ्यास ही है और ना वैसी गति। तो मोहन जो है अपने पिता की वो सारी बातें समझता है कि पिता चाहते हैं कि वो अब इस काम को संभाल ले, लेकिन कहीं ना कहीं वो नहीं चाहते हैं, क्योंकि ऐसे अनुष्ठान कर पाना यानी इतनी तन्मयता से।
इतने संयम से व्रत उपवास के साथ ऐसे अनुष्ठान कर पाना ना तो उसे आदत ही है, अभ्यास ही है और ना ही उस तरीके का उसे काम करने की आप कह सकते हैं कि ना तो स्पीड है, ना तरीका है, तौर तरीका है। तो चीज़ें नहीं आती है तो वो काम नहीं किया जा सकता, ना ही उसमें उसका मन है। पिता की बातें सुनकर भी उसने उनका भार हल्का करने का कोई सुझाव नहीं दिया। पिता की बातें भी सुनी उसने और वो बातें समझ भी गया, लेकिन पिता का मन हल्का हो सके ऐसा उसने ना तो कोई सुझाव दिया और ना ही कुछ रिस्पॉन्ड किया। जैसे हवा में बात कह दी गई थी वैसे ही अनुत्तरित रह भी गई। अनुत्तरित मतलब जिसका उत्तर न दिया गया हो। तो पिता ने जिस तरीके की बात हवा में की, हवा में की कहने का अर्थ है कि डायरेक्टली उन्होंने अपने बेटे से ये नहीं कहा कि मुझसे अब ये काम नहीं होता, तुम इस काम को अब संभाल लो। उन्होंने भी ऐसे ही बोला कि अब तो शरीर का साथ नहीं दे रहा है, मना भी नहीं किया जा सकता। तो जिस तरीके की बात उन्होंने हवा में की, वैसे ही उस बात का जवाब ना देकर मोहन ने उस बात को वैसे ही हवा में अनुत्तरित सा छोड़ दिया। पिता का भार हल्का करने के लिए वह खेतों की ओर चला था, पर उसे ये लगता है कि पिता का भार हल्का कर सके इसके लिए वो खेतों के काम करके उनकी मदद कर सकता है। तो वो पिता का भार हल्का करने के लिए खेतों की ओर चल पड़ता है, लेकिन हंसुए की धार पर हाथ रखते फेरते हुए उसे लगा कि वह पूरी तरह कुंद हो चुकी है। कुंद हो चुकी है यानी धार नहीं रह गई है, जो किसी भी चीज को काटने के काम में नहीं आ सकती है। धनराम अपने बाएं हाथ से धौंकनी फूंकता हुआ दाएं हाथ से भट्टी में गर्म होते लोहे को उलट पुलट रहा था। धनराम जो कि मोहन के साथ ही उसका पढ़ने वाला सहपाठी था, लेकिन समय के साथ ही उसने अपने पिता से लोहार का काम जो है उसकी पूरी दक्षता ले ली थी और आज वो अपने काम को बहुत ही तन्मयता से कर रहा है। और वहीं पर अपनी कुंद हुए हंसुए को लेकर मोहन जो है पहुंचता है। धनराम अपने बाएं हाथ से धौंकनी फूंक रहा है और दाएं हाथ से भट्टी में गर्म होते हुए लोहे को उलट पुलट रहा है। मोहन जो है भट्टी से दूर हटकर एक खाली कनिस्तर के ऊपर बैठा और उसकी कारीगरी को पारखी निगाहों से देख रहा था और ध्यान से देख रहा था कि जो धनराम है वो किस तरीके से पारखी, कितना एक्सपर्ट हो चुका है अपने कामों में और उसको बहुत ही बारीकी से देखता है। मास्टर त्रिलोक सिंह तो अब गुजर गए होंगे, मोहन ने पूछा। मोहन आया, बैठा और उसने बातों को छेड़ना शुरू किया, क्योंकि वो दोनों सहपाठी रह चुके हैं तो अपने टीचर्स के विषय में बातें कर रहे हैं और डिस्कस कर रहे हैं। मोहन पूछता है कि मास्टर त्रिलोक सिंह तो अब गुजर गए होंगे। वे दोनों अब अपने बचपन की दुनिया में लौट आए थे। धनराम की आंखों में एक चमक सी आ गई। वे बोला, मास्टर साहब भी क्या आदमी थे लला, अभी पिछले साल ही गुजरे। सच कहूं आखिरी दम तक उनकी छड़ी का डर लगा ही रहता था। अब जहां मास्टर त्रिलोक सिंह की बात मोहन छेड़ता है तो धनराम आगे बढ़ते हुए कहता है कि मास्टर साहब, मास्टर साहब मतलब मास्टर साहब तो क्या ही आदमी थे लला। लला मोहन को वो कह रहा है, और क्यों कह रहा है लला, सहपाठी थे फिर भी लला कह रहा है।
क्योंकि मोहन जो है वो ऊँची जाति का, यानी कि ब्राह्मण जाति से जुड़ा था, बिलोंग करता था, और जो धनराम है वो लोहार का काम कर रहा है और छोटी जाति से जुड़ा है। तो कहीं ना कहीं उनके दिमाग में भर दिया गया है या उन्हें ये बात समझ में आ चुकी है कि ये जो आ, ये जो विभाजन हुआ है जाति के आधार पर, ये मानकर ही उन्हें रखना होगा और इसी हिसाब से चलना होगा, जिसके आधार पर वो उसको इतनी इज्जत दे रहा है। तो आगे धनराम बताता है कि वो भी पिछले साल ही गुजरे हैं, लेकिन सच कहूँ तो आखिरी दम तक उनकी छड़ी का डर मुझे तो लगा ही हुआ था। दोनों हो हो कर हंस दिए, यानी दोनों ही इस बात पर हंस देते हैं। कुछ क्षणों के लिए वे दोनों ही जैसे किसी बीती हुई दुनिया में लौट जाते हैं और इस तरीके से कई बातें निकलती हैं, उस पर वो बातें करते हैं, डिस्कस करते हैं और उसी दुनिया में खो जाते हैं। गोपाल सिंह की दुनिया से, गोपाल सिंह की दुकान से हुक्के का आखिरी कश खींचकर त्रिलोक सिंह स्कूल की चार दीवारी में उतरते हैं। थोड़ी देर पहले तक धमा चौकड़ी मचाते, उठा पटक करते और बाज के पेड़ों की टहनियों पर झूलते बच्चों को जैसे सांप सूंघ गया है। कड़े स्वर में वह पूछते हैं, प्रार्थना कर ली तुम लोगों ने? ये जानते हुए भी कि यदि प्रार्थना हो गई होती तो गोपाल सिंह की दुकान तक उनका संवेद स्वर पहुँचता ही। संवेद स्वर यानी स्कूल में बहुत बच्चे होते हैं, जब वो एक साथ प्रार्थना करते हैं तो उनका स्वर जो है एक साथ ही चलता है। तो संवेद स्वर तो जो है अगर प्रार्थना चल रही होती तो गोपाल सिंह की दुकान तक तो जरूर पहुँचती। त्रिलोक सिंह घूर घूर कर एक एक लड़के को देखते, फिर वही कड़कदार आवाज, मोहन नहीं आया आज? मोहन उनका चहेता शिष्य था। तो यहाँ पर जिन त्रिलोक सिंह मास्टर की बात हो रही है, मोहन को वो बहुत पसंद करते थे, उनके चहेते शिष्य थे। पुरोहित खानदान का कुशाग्र बुद्धि का बालक, पढ़ने में ही नहीं गायन में भी बेजोड़। पुरोहित खानदान, मोहन की बात हो रही है जो कि पुरोहित खानदान से है। कुशाग्र बुद्धि यानी तेज बुद्धि का बालक है, पढ़ने में ही नहीं बल्कि गायन में भी वो बहुत बेजोड़ था। बेजोड़ यानी उसके जोड़ का कोई भी नहीं था। त्रिलोक सिंह मास्टर ने उसे पूरे स्कूल का मॉनिटर बना रखा था। सिर्फ क्लास की नहीं बात हो रही है यहाँ पर, पूरे स्कूल की बात हो रही है कि मोहन जो है पूरे स्कूल का मॉनिटर हुआ करता था। वही सुबह सुबह हे प्रभु आनंद दाता ज्ञान हमको दीजिए का पहला स्वर उठाकर प्रार्थना शुरू कर देता था। प्रार्थना शुरू इस तरीके से हो जाती थी। मोहन को लेकर मास्टर त्रिलोक सिंह को बड़ी उम्मीदें थी। मास्टर त्रिलोक सिंह की बात हो रही है जो कि मोहन उनका प्रिय शिष्य था। पूरे स्कूल को मॉनिटर भी, पूरे स्कूल का मॉनिटर भी उन्होंने बना रखा था। उनको ये पता था कि पुरोहित खानदान का ये कुशाग्र बुद्धि का बालक है और इसी के चलते मास्टर त्रिलोक सिंह जो है उसको, उनको मोहन से बहुत उम्मीदें थी कि वो आगे चल के जीवन में अपने भविष्य में बहुत कुछ करेगा। कक्षा में किसी छात्र को कोई सवाल ना आने पर वही सवाल वे मोहन से पूछते और उनका अनुमान सही निकलता। मोहन ठीक ठीक उत्तर देकर उन्हें संतुष्ट कर देता और तब वे उस फिसड्डी बालक को दंड देने का भार मोहन पर डाल देते।
और यहीं पर ही जो है, जो जातिगत भेदभाव है वो दिखना शुरू हो जाता है कि मास्टर साहब जो त्रिलोक सिंह जी जो हैं, मास्टर के तौर पर बहुत अच्छे हैं, लेकिन वो जातिगत भेदभाव को जो है बहुत ही ध्यान में रखते हैं, जिसके चलते जिन बच्चों को क्लास में सवाल नहीं आते उसके बाद वो मोहन से पूछते तो मोहन जो है उन्हें सही सही उत्तर दे देता और वो संतुष्ट तो हो जाते, पर बाकी बच्चों को मारने का, दंड देने का भार जो है वो मोहन पर डाल देते। पकड़ इसका कान और लगा, लगवा इससे दस उठक बैठक। और इस तरीके से उसको ये बातें बोलकर मोहन से जो है बाकी बच्चों को दंड दिलवाना, ये सब उनके द्वारा किए गए भेदभाव को दिखाता है। कहते हैं पकड़ इसका कान और लगवा इससे उठक बैठक, दस उठक बैठक, वे आदेश दे देते। धनराम भी उन अनेक छात्रों में से एक था। उन्हीं छात्रों में से एक छात्र धनराम भी था जो मोहन के द्वारा दंड पा रहा होता था, जिससे जिसने त्रिलोक सिंह मास्टर के आदेश पर अपने हमजोली, हमजोली यानी एक जैसी उम्र के मोहन के हाथों कई बार बेत खाए थे। आज मोहन जिस लोहार के पास बैठा है, जिसका नाम आपने धनराम शुरू में ही पढ़ा है, ये उसी धनराम की बात हो रही है जो कि उसका हमजोली है, यानी एक ही उम्र का है। और साथ ही उसने मोहन से अपने स्कूल के दिनों में कई बार अपने ही टीचर के द्वारा कहे जाने की वजह से उसी से ही बेत खाए थे या कान भी खिंचवाए थे। मोहन के प्रति थोड़ी बहुत ईर्ष्या रहने पर भी मोहन से धनराम कहीं ना कहीं ईर्ष्या तो करता था, पर उसके बाद भी वो धनराम प्रारंभ से ही उसके प्रति स्नेह और आदर का भाव भी रखता था। वो इसीलिए क्योंकि कहीं ना कहीं जो माहौल है, जो समाज है, वो जबरदस्ती उनको ये सिखाता है कि जो जातिगत भेदभाव है जिसके अनुसार तुम जो है उनसे छोटे हो, आपको वैसा ही आदर सत्कार भाव अपने से बड़े जाति के लड़कों के लिए रखना है। इसका एक कारण शायद यह था कि बचपन से ही मन में बैठा दी गई जातिगत हीनता के कारण धनराम ने कभी मोहन को अपना प्रतिद्वंदी यानी कॉम्पिटिटर समझा ही नहीं। क्लास में क्या होता है, कई बार बच्चे पढ़ने में कमजोर होते हैं, लेकिन अपने आगे ही बाकी बच्चों को जब बहुत अच्छा परफॉर्म करते हुए देखते हैं तो उन्हें कहीं ना कहीं अंदरूनी प्रॉब्लम तो होती है कि मैंने भी इस तरीके से ही अच्छा परफॉर्म करना है। लेकिन आ, अपनी अपनी एबिलिटी के अकॉर्डिंग बच्चे जितना परफॉर्म कर सकते हैं वो बिल्कुल करते हैं, लेकिन अपना प्रतिद्वंदी उसके बावजूद भी धनराम जो है मोहन को कभी नहीं मानता था, क्योंकि बचपन से ही उनके दिमाग में बैठा दिया जाता है कि जातिगत हीनता क्या है या भेदभाव क्या है या बंटवारा क्या है। और ये चीजें समझ लेने पर वो जान जाते हैं कि अपने ही हमजोली जो है उनको कैसे आदर सत्कार करना है।
इसे मोहन का अधिकार ही समझता रहा था। बीच बीच में त्रिलोक सिंह मास्टर का ये कहना कि मोहन एक दिन बहुत बड़ा आदमी बनकर स्कूल का और उनका नाम ऊंचा करेगा, धनराम के लिए किसी और तरह से सोचने की गुंजाइश ही नहीं रखता था। तो इस तरीके से ये हर किसी का सोचना कि मोहन जिस तरीके का कुशाग्र बुद्धि का बालक है, वो बड़ा होकर कुछ ना कुछ बड़ा काम करेगा और नाम कमाएगा और हमारा भी नाम साथ में रोशन रोशन करेगा। और धनराम वह गांव के दूसरे खेतीहर या मजदूर परिवार के लड़कों की तरह किसी भी प्रकार तीसरे दर्जे तक ही स्कूल का मुंह देख पाया था। जो भी मजदूर परिवार के बच्चे हैं, लड़के हैं या खेतीहर, तो वो सभी बालक जो हैं तीसरी कक्षा तक ही, तीसरे दर्जे तक ही स्कूल पढ़ पाते थे और वहीं तीसरे दर्जे तक ही स्कूल का मुंह देख पाते थे। उन्हीं बाकियों की तरह धनराम के साथ भी हुआ। त्रिलोक सिंह मास्टर कभी कभार ही उस पर विशेष ध्यान देते थे। एक दिन अचानक ही उन्होंने पूछ लिया था, धनुआ तेरह का पहाड़ा सुना तो? बारह तक का पहाड़ा तो उसने किसी तरह याद कर लिया था, लेकिन तेरह का ही पहाड़ा उसके लिए पहाड़ हो गया था। तो कहने की बात है, धनराम जो कि तीसरी कक्षा तीसरे दर्जे तक ही पढ़ पाया था, बाकी मजदूर परिवारों के बच्चों की ही तरह बारह तक तो उसने बहुत मेहनत करके पहाड़े याद कर लिए, लेकिन तेरह का पहाड़ा ही पढ़ पढ़ना और याद करना जो है उसके लिए पहाड़ के समान मुसीबत लेकर आ गया था। और इसी तरीके से मास्टर त्रिलोक सिंह जो कभी कभार ही बाकी बच्चों पर ध्यान दिया करते थे, एक दिन उन्होंने कहा धनराम से, धनुआ तेरह का पहाड़ा सुना तो। और अब इसी तरीके से वो समस्या बनकर धनराम के सामने आके खड़ा हो जाता है। तेरे एकम तेरे, तेरह दूनी चौबीस, सटाक एक संटी उसकी पिंडलियों पर मसाब ने लगाई थी कि वह टूट गई। और एक आप कह सकते हैं कि पतली डंडी जो है उसी से खींचकर एक संटी लगा देने की वजह से उसकी पिंडलियों पर बड़ी तेज चोट पहुंचाते हुए मास साहब उसे मारते हैं। गुस्से में उन्होंने आदेश दिया, जा नाले से एक अच्छी मजबूत संटी तोड़ कर ला, फिर तुझे तेरा का पहाड़ा याद कराता हूं। त्रिलोक सिंह मास्टर का यह सामान्य नियम था। त्रिलोक सिंह मास्टर जो हैं उनका एक सामान्य सा नियम था। सजा पाने वाले को ही अपने लिए हथियार भी जुटाना होता था और जाहिर है बलि का बकरा अपने से अधिक मास्टर के संतोष को ध्यान में रखकर टहनी का चुनाव ऐसे करता जैसे वह अपने लिए नहीं बल्कि किसी दूसरे को दंडित करने के लिए हथियार का चुनाव कर रहा हो। मास्टर ने अपने तरफ से एक सामान्य सा नियम बना दिया था कि जो भी सजा पाने वाला काम करेगा, सजा पाने से पहले अपने हथियार को खुद ही जुटाएगा भी। और बलि का बकरा बना हुआ बच्चा जो है, जो भी स्टूडेंट होता था, वो अपने को बचाने के चलते उस हिसाब से संटी का चुनाव नहीं करता था, बल्कि मास्टर को संतोष हो सके इससे मारकर उसको ख्याल में रखते हुए टहनी का चुनाव किया करते थे।
जैसे लगता है कि वो किसी दूसरे को, मान लीजिए किसी दूसरे को दंडित करना है और आपको अधिकार दिया जाता है कि उसके लिए हथियार चुन के लाओ, तो आप सबसे खतरनाक हथियार जो है वो चुन के लाएँगे। लेकिन वो सबसे खतरनाक हथियार अपने लिए ही चुन रहे होते हैं मास्टर साहब के डर से। धनराम की मंदबुद्धि रही हो या मन में बैठा हुआ डर कि पूरे दिन घोटा लगाने पर भी उसने तेरह का पहाड़ा याद नहीं हो पाया था। तो धनराम की मंदबुद्धि हो, यानी कि धनराम कम बुद्धि का है, या फिर मन में बैठा हुआ उसका कोई डर है जिसकी वजह से पूरा दिन भी मेहनत करने के बाद वो पहाड़ा याद नहीं कर पाता है तेरह का। छुट्टी के समय जब मास्टर साहब ने उससे दोबारा पहाड़ा सुनाने को कहा तो तीसरी सीढ़ी तक पहुँचते पहुँचते वह फिर लड़खड़ा गया था। लेकिन इस बार मास्टर त्रिलोक सिंह ने उसके लाए हुए बेंत का उपयोग करने की बजाय जबान की चाबुक चला दी थी। मास्टर साहब का जो एक सामान्य नियम था कि सजा पाने वाला अपने लिए हथियार का चुनाव खुद करेगा, जिससे कि मास्टर त्रिलोक सिंह जो है प्रहार करके खुद को संतुष्ट कर सके। छुट्टी होते समय धनराम से फिर से एक बार सवाल किया मास्टर साहब ने, मास्टर त्रिलोक सिंह ने, कि एक बार वो फिर से तेरह का पहाड़ा सुना दे। लेकिन तेरह का पहाड़ा अभी भी नहीं सुना पाने के बाद मास्टर त्रिलोक सिंह ने अपने उस हथियार का प्रयोग करने की बजाय जबान की चाबुक लगा दी थी। चाबुक हम सभी जानते हैं और चाबुक से जब मार पड़ती है तो उसकी चोट भी बहुत गहरी होती है, लेकिन उससे भी ज्यादा गहरी चोट देने वाली एक चाबुक होती है, वो होती है जबान। जबान की चाबुक कैसे काम करती है? इतना कड़वा बोल देने से जिससे कि व्यक्ति के मन मस्तिष्क पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है। उस दिन मास्टर साहब ने अपनी जबान की चाबुक लगा दी थी। उन्होंने बोला, तेरे दिमाग में तो लोहा भरा है रे, विद्या का ताप कहाँ लगेगा इसमें। और उन्होंने इस तरीके से अपने जुबान की चाबुक चलाई। उन्होंने धनराम को बोला कि तेरे दिमाग में तो लोहा भरा हुआ है, यानी कि तेरा दिमाग जो है बहुत ही सख्त है, जिसमें कुछ भी पढ़ने की समझने की ताकत नहीं है। और जब इसमें विद्या का ताप कैसे लगेगा? जिस तरीके से लोहा बहुत ही सख्त होता है उसे नरम कर दिया जाता है आग में तपा कर, तो आग जो है यहाँ पर मेहनत का प्रतीक है। तो ना तो वो मेहनत कर सकता है और ना ही मेहनत करने के बाद जो उसके दिमाग को ताप लगे जिससे कि वो बुद्धिमान हो सके या कुछ पढ़ लिख सके, वो ताप नहीं लग पाएगा इसमें। ऐसा मास्टर त्रिलोक सिंह की जबान की चाबुक ने अपना काम किया। अपने थैले से पांच छह दरातियां निकालकर उन्होंने धनराम को धार लगा लाने के लिए पकड़ा दी थी। और इस तरीके से उन्होंने अपनी जबान की चाबुक लगाने के साथ साथ ये भी व्यवहार से परिलक्षित किया कि वो उसे कितना मंदबुद्धि समझते हैं और उसे किस लायक समझते हैं। अपने थैले से चार पांच पांच छह दरातियां निकालते हैं और धनराम को दे देते हैं कि धार लगाकर ले आए।
किताबों की विद्या का ताप लगाने की सामर्थ्य धनराम के पिता की नहीं थी। धनराम जो धनराम के पिता हैं वो स्वयं लोहे का काम करते थे, लोहे से बना चीजें बनाया करते थे, उन पर धार चढ़ाया करते थे और वो बच्चे को अपने किताबों की विद्या नहीं दे सकते थे। वो उनके लिए मेहनत करके पैसा खर्च कर सकते थे, लेकिन अपनी तरफ से किताबों की विद्या का ताप वो नहीं लगा सकते थे और उनमें ना ही वो सामर्थ्य थी। धनराम हाथ पैर चलाने लायक हुआ ही था, यानी वो थोड़ा ही बड़ा हुआ था जब लोग ये समझ लें कि अब ये काम धंधे पे बैठने लायक हो गया है, तभी उसके बाप ने उसे धौंकनी फूंकने या सान लगाने के कामों में उलझाना शुरू कर दिया। और पिता ने आगे का जीवन उसका खराब ना हो सके कि अगर उसने विद्या नहीं ग्रहण की है तो वो अपनी जीविका प्राप्त करने लायक तो हो जाए, तो उस उन्होंने अपनी जो खुद की कला है यानी जो लोहे के काम है उसको सिखाना शुरू कर दिया उम्र होते ही, और इस तरीके से उन्होंने उस काम में उलझाना उसे शुरू कर दिया और फिर धीरे धीरे हथौड़े से लेकर घन चलाने की विद्या सिखाने लगा। फर्क इतना ही था कि जहां मास्टर त्रिलोक सिंह उसे अपनी पसंद का बेत चुनने की छूट दे देते थे, वहां गंगाराम इसका चुनाव स्वयं करते थे। और जो गंगाराम थे वो स्वयं उसका चुनाव करते थे। मास्टर त्रिलोक सिंह जो है आ, प्रहार करने वाले जो हथियार हैं उनका चुनाव करने का अधिकार वो सजा खाने पाने वाले को ही दिया करते थे। और जरा सी गलती होने पर छड़, बेंत, हत्था जो भी हाथ लग जाता उसी से अपना प्रसाद दे देते। एक दिन गंगाराम अचानक चल बसे तो धनराम ने सहज भाव से उनकी विरासत संभाल ली और पास पड़ोस के गांव वालों को याद नहीं रहा वे कब गंगाराम के आफर को धनराम का आफर कहने लगे थे। और इस तरीके से स्कूल में मास्टर त्रिलोक सिंह के प्रहार से तो वो विद्या का ताप नहीं ग्रहण कर पाया, लेकिन गंगाराम के प्रहार से उसने अपने जीवन में बहुत कुछ सीख लिया और अपनी जीविका प्राप्त करने के लायक हो गया। और ऐसे ही एक दिन धन गंगाराम जो है अचानक से चल बसते हैं और धनराम अपने सहज भाव से ही, सामाजिक नियमों के हिसाब से ही या फिर जैसे सामान्य सा जीवन जो है आगे की ओर बढ़ चलता है उस हिसाब से सहज भाव से ही उनकी विरासत को संभाल लेता है। पास पड़ोस के लोगों को भी पता नहीं लगता है कि कब वो गंगाराम के ऑफर आफर को अब धनराम का ऑफर कहने लगे थे। प्राइमरी स्कूल की सीमा लांघते ही मोहन ने छात्रवृत्ति प्राप्त कर ली और जैसे ही प्राइमरी स्कूल की सीमा लांघी मोहन ने, उसे छात्रवृत्ति मिल गई और उसे प्राप्त कर त्रिलोक सिंह मास्टर की भविष्यवाणी भी को किसी हद तक सिद्ध कर दिया, जो साधारण हैसियत वाले यजमानों की पुरोहिताई करने वाले वंशीधर तिवारी का हौसला बढ़ गया।
और जैसे ही प्राइमरी स्कूल की सीमा लांघ कर मोहन को छात्रवृत्ति मिलती है, वैसे ही मास्टर त्रिलोक त्रिलोक सिंह की जो भविष्यवाणी है कि मोहन जो है आगे चल के जीवन में अपने भविष्य में कुछ बहुत बड़ा काम करेगा, जिसकी वजह से उसका, उसके घर वालों का और मास्टर का भी नाम होगा, नाम रोशन होगा, वो कुछ कुछ अब सफल होता हुआ दिखाई दे रहा था। और यजमानों की पुरोहिताई करने वाले जो वंशीधर तिवारी हैं, उनका भी अब हौसला बढ़ने लग गया कि अब बहुत कुछ उसके पीछे मेहनत करके मोहन को कुछ ना कुछ बड़े, बड़ा से बड़ा अफसर बनाना अब बहुत जरूरी हो गया है, क्योंकि वो अब साफ साफ दिखाई दे रहा है कि ऐसा होने में ज्यादा दिन नहीं रह गए। और वे भी अपने पुत्र को पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाने का स्वप्न देखने लगे। पीढ़ियों से चले आते पैतृक धंधे ने उन्हें निराश कर दिया था। मोहन के पिता वंशीधर तिवारी, जो कि पैतृक धंधे में थे, यानी कि पुरोहिताई करते थे, उन्हें ये तो पता था कि पुरोहिताई में अब कुछ नहीं रह गया है, वो अपने घर परिवार को वो जीवन नहीं दे पाए, इससे वो कमाई नहीं है, इसलिए वो अब अपने बेटे को पुरोहिताई में ना धकेल कर बल्कि उसे पढ़ा लिखा कर कोई बड़ा अफसर बनाना देना चाहते थे। दान दक्षिणा के बूते पर वे किसी तरह परिवार का आधा पेट ही भर पाते थे। मोहन पढ़ लिख कर वंश का दारिद्र्य मिटा दे, और ऐसा वो सोचते कि मोहन पढ़ लिख कर जब बड़ा अफसर बन जाएगा तो वंश का इस जनरेशन का जो दारिद्र्य है यानी गरीबी है जो वो उसे मिटा सकेगा। और यही उनकी हार्दिक इच्छा थी, दिल से उनकी यही इच्छा थी कि ऐसा ही हो। लेकिन इच्छा होने पर से ही सब कुछ नहीं हो जाता, यानी आपने अपने मन में कोई इच्छा पाल ली है, यही सोच लेने से, इच्छा पाल लेने से ही सब कुछ हो जाए ऐसा जरूरी भी नहीं। आगे की पढ़ाई के लिए जो स्कूल था वह गांव से चार मील दूर था। अब आगे की पढ़ाई के लिए स्कूल गांव में वो स्कूल नहीं थे, इसके लिए गांव से दूर चार मील जाना था। दो मील की चढ़ाई के अलावा बरसात के मौसम में रास्ते में पड़ने वाली नदी की समस्या अलग थी। और इस तरीके से वो चार मील स्कूल दूर जो स्कूल था वहां जाने में मौसम के रास्ते में पड़ने वाली जो नदी है उसकी भी समस्या अलग से थी। तो भी वंशीधर ने हिम्मत नहीं हारी, लड़के का नाम स्कूल में लिखा दिया। बालक मोहन लंबा रास्ता तय कर स्कूल जाता और छुट्टी के बाद थका मांदा घर लौटता। फिर पिता पुराणों की कथाएं सुनाकर उसे विद्या व्यसनी बालकों का उदाहरण देते। विद्या व्यसनी जो विद्या में ही अपने जीवन, अपना जीवन जो है विद्या के आसपास ही बिता रहे थे, विद्या का व्यसन करते थे, उन बालकों के उदाहरण सुनाते थे। कहाँ से? पुराणों की कथाओं से। और उसे ये सुना सुनाकर उत्साहित करते रहते, दिन रात उसको मोटिवेशन देते रहते कि वो पढ़े और मेहनत करे और मेहनत करे जिससे कि वो अपने जीवन में आगे बढ़ सके। वर्षा के दिनों में नदी पार करने की कठिनाई को देखते हुए वंशीधर ने नदी पार के गांव में एक यजमान के घर पर मोहन का डेरा तय कर दिया था। जब बरसात का मौसम आया और बरसात के मौसम में कई समस्याएं हो देखते हुए वंशीधर ने अपने ही किसी एक यजमान से बात करके मोहन का डेरा यानी मोहन के रहने का वहां पर इंतजाम कर दिया, जिससे कि वो स्कूल में पढ़कर वहीं पर ही रह जाए और छुट्टियां मिलने पर ही वो घर मिलने आया करे। घर के अन्य बच्चों की तरह मोहन खा पी कर स्कूल जाता और छुट्टियों में नदी उतार पर होने पर उतार पर होने पर यानी नदी का पानी जब कम होता तो वो गांव लौट आता था। संयोग की बात, एक बार छुट्टी के पहले दिन जब नदी का पानी उतार पर ही था और मोहन कुछ घसियारों के साथ नदी पार कर घर आ रहा था तो पहाड़ी के दूसरी ओर भारी वर्षा होने के कारण अचानक से नदी का पानी बढ़ जाता है। पहले नदी की धारा में झाड़ झंकाड़ और पाल पात पतेल आने शुरू हुए तो अनुभवी घसियारों ने तेजी से पानी को काट कर आगे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन किनारे पहुंचते ना पहुंचते मटमैले पानी का रेला उन तक आ ही पहुंचा। वे लोग किसी प्रकार सकुशल यानी कि बिना किसी समस्या के, बिना कोई चोट पहुंचे, कोई बड़ी समस्या कठिनाई आने से पहले इस पार पहुंचने में सफल हो गए। यानी कि ये कोइंसिडेंस ही था कि चलते हुए ही पानी तो उतार पे था, लेकिन दूसरी पहाड़ी की तरफ से बारिश होने की वजह से ऐसी समस्या हुई, लेकिन सकुशल वो घर पहुंच गए। इस घटना के बाद वंशीधर जो है वो घबरा जाते हैं और बच्चे के भविष्य को लेकर चिंतित हो जाते हैं। बिरादरी के एक संपन्न परिवार का युवक रमेश उन दिनों लखनऊ से छुट्टियों में गांव आया हुआ था। बिरादरी यानी कि पुरोहित परिवार का ही एक ब्राह्मण जो है आता है, जो कि उन्हीं के एक संपन्न परिवार का युवक है जिसका नाम है रमेश, जो कि लखनऊ में रहता है। लखनऊ से छुट्टियों में गांव आया हुआ था। बातों बातों में वंशीधर ने मोहन की पढ़ाई के संबंध में उससे अपनी चिंता प्रकट की तो उसने न केवल अपनी सहानुभूति जतलाई बल्कि उन्हें सुझाव दिया कि वो मोहन को उसके साथ ही लखनऊ भेज दें। घर में जहां चार प्राणी हैं, एक और बढ़ जाने में कोई अंतर नहीं पड़ता, बल्कि बड़े शहर में रहकर वे अच्छी तरह पढ़ा पढ़ लिख सकेगा। और इस तरीके से युवक रमेश से जब वंशीधर ने अपने मन की बात बताई कि मोहन की पढ़ाई के लिए वो किस प्रकार चिंतित हैं, तो युवक रमेश ने उन्हें सहानुभूति दिखाई, यानी उन्हें सांत्वना दी और उन्हें बोला कि वो मेरे साथ लोह मोहन को घर भेज दे। जिस तरीके से घर में चार लोग रहते हैं वैसे एक प्राणी और भी हो जाएगा तो इससे कोई मुझे समस्या नहीं होगी और घर में एक सम, एक व्यक्ति बढ़ जाने से कोई समस्या बड़ी समस्या नहीं होगी और बड़े शहर में रह के वो पढ़ाई भी अच्छी कर लेगा। और इस तरीके से इस सांत्वना के चलते वंशीधर जो है खुश होता है और उसे ऐसा लगता है कि मोहन की पढ़ाई के लिए उन्होंने एक अच्छा इंतजाम कर लिया है, जो कि एक ही बिरादरी में होने से ये फायदा पहुंचा है। वंशीधर को जैसे रमेश के रूप में साक्षात भगवान मिल गए हों। रमेश ने जब उन्हें सांत्वना दी और कहा कि मेरे साथ ही लखनऊ भेज दो, मेरे परिवार के साथ रहकर मोहन भी पढ़ाई कर लेगा और शहर में, अच्छे शहर में रहकर पढ़ाई भी अच्छी हो जाएगी, तो वंशीधर को ऐसा लगता है जैसे उसे साक्षात भगवान मिल गए हों। उनकी आंखों में पानी छलछलाने लगा, यानी खुशी के आंसू आने लगे, किसी ने इतनी बड़ी मदद के लिए हाथ आ, हाथ पकड़ लिया है। भरे गले से वे केवल इतना ही कह पाए कि बिरादरी का यही सहारा होता है। और इस तरीके से पुरानी सोच, वही पुराना ढर्रा, उन्हें लगता है कि बिरादरी का आदमी होने का, यानी अपने ही अपनी ही बिरादरी का आदमी का आदमी जो है इस तरीके का सहारा बन पाता है।
छुट्टियां शेष होने पर, छुट्टियां बची होने पर राम रमेश जब वापस लौटा तो माँ बाप और अपने गांव की दुनिया से बिछुड़कर सहमा सहमा सा मोहन भी उनके साथ लखनऊ आ पहुंचा। और ऑब्वियस है कि अगर आप बच्चे को छोटी उम्र में ही आ, किसी के भी साथ भेजेंगे, किसी पर्पस जो है पढ़ना लिखना ही है, लेकिन अनजानापन जो है बच्चे को इतनी जल्दी घुलने मिलने से के लायक नहीं बना पाता है। बच्चा यानी मोहन जो है वो सहमा सहमा सा था और रमेश के साथ लखनऊ जाता है। अब मोहन की जिंदगी का एक नया अध्याय शुरू होता है यहीं से। लेखक यहीं पे बताते हैं कि जो मोहन है उसके जीवन का एक नया अध्याय शुरू होता है। अभी जब, अभी तक जब गांव में रहता था हर एक व्यक्ति जो है उसे इज्जत देता था, घर के लोग उसे पढ़ाने लिखाने के लिए और उसकी सुख सुविधाओं के लिए पूरा तैयार रहते थे। जो टीचर्स थे गांव के वो भी बोला करते थे कि ये तो बहुत ही कुशाग्र बुद्धि का है बालक, नाम कमाएगा, ऐसा करेगा वैसा करेगा। लेकिन अब जो है उसके जीवन का एक नया अध्याय शुरू होता है। कैसे, कहानी में आगे पता लगेगा। घर की दोनों महिलाओं, रमेश लखनऊ जब अपने घर लेकर जाता है तो उसके घर में दो महिलाएं हैं जिन्हें वह चाची और भाभी कहकर पुकारता था। उनका हाथ बटाने के अलावा धीरे धीरे वह मोहल्ले की सभी चाचियों और भाभियों के लिए कामकाज में हाथ बटाने का साधन बन गया। यानी रमेश जिस तरह की बातें करके लखनऊ शहर ले जाता है कि मोहन जो है अच्छी पढ़ाई कर सकेगा और उसके घर में एक व्यक्ति बढ़ जाने से उसे कोई खास समस्या नहीं होने वाली है, वो यहाँ लाते ही उसका शोषण शुरू हो जाता है, जहाँ वो घर के कामों में जो घर की लेडीज हैं उनका हाथ बटाने लगता है, खुशी से नहीं मजबूरी में। मोहन थोड़ा दही तो ला दे बाजार से, मोहन ये कपड़े धोबी को तो दे आ, मोहन एक किलो आलू तो ला दे। औसत दफ्तरी बड़े बाबू की हैसियत वाले रमेश के लिए मोहन को अपना भाई बिरादर बतलाना अपने सम्मान के विरुद्ध जान पड़ता था। वही रमेश जो गांव जाकर वंशीधर से अपनी बिरादरी के होने हो, के नाते होने के कारण इतनी बड़ी मदद करना और उसकी सांत्वना देना जो है यहाँ पर बदल जाता है। वो एक औसत दफ्तर के बड़े बाबू की हैसियत पर काम करने वाला व्यक्ति जो है मोहन को अपना भाई बिरादर बता बताना जो है अब अपने सम्मान के विरुद्ध उसे लगता है। यानी उसे अब अपना रिश्तेदार बताते हुए शर्म आती है बाकी लोगों के सामने, और उसे घरेलू नौकर से अधिक हैसियत वो नहीं देता था। इस बात को मोहन भी समझने लगा था। थोड़ा बहुत हीला हवाली करने के बाद रमेश ने निकट के ही एक साधारण से स्कूल में उसका नाम लिखवा दिया और मोहन जो कि इन बातों को समझ गया था तो अपने व्यवहार के चलते उसने रमेश से कहकर किसी तरीके से एक साधारण से स्कूल में तो अपना नाम लिखवा ही लिया। लेकिन एकदम नए वातावरण और रात दिन के काम के बोझ के कारण गांव का वह मेधावी छात्र शहर के स्कूली जीवन में अपनी कोई पहचान नहीं बना पाया। उसका जीवन एक बंदी बंधाई लीक पर चलता रहा। बंदी बंधाई यानी उसको सुबह से शाम तक वही एक काम, और उसमें से वो अपने लिए बिल्कुल समय नहीं निकाल पाता। बंधी बंधाई लीक थी जिसपे से बिल्कुल समय नहीं निकलता, ना ही उसकी बुद्धि काम कर पाती कि उसे अब क्या करना चाहिए। साल में एक बार गर्मियों की छुट्टी में गांव जाने का मौका भी तभी मिलता जब रमेश या उसके घर का कोई प्राणी गांव जाने वाला होता, वरना उन छुट्टियों को भी अगले दर्जे की तैयारी के नाम पर उसे शहर में ही गुजार देना पड़ता था। और मोहन जो है गर्मियों की छुट्टियों में अपने गांव भी नहीं जा पाता। क्यों नहीं जा पाता? क्योंकि रमेश के घर वाले जो है जब वो गांव की तरफ निकलते तभी ही मोहन को भी गांव जाने का मौका मिलता, वो भी बहुत कम दिनों के लिए। और अगर फिर भी किसी तरीके से गांव जाने आने जाने की बातें होती तो ये कह के टाल दिया जाता कि अगर वो गांव चला आया तो अगले दर्जे की तैयारी यानी अगली कक्षा की तैयारी के नाम पर उसे शहर में रुकना पड़ता कि अगर तुमने अभी गांव बुला लिया तो उसकी पढ़ाई में खलल पड़ेगा या फिर वो अपनी पढ़ाई को अच्छे से नहीं कर पाएगा और इस तरीके से अच्छा पढ़ लिख नहीं पाएगा, यानी भरमा के रखा जाता उसके मामले में। अगले दर्जे की तैयारी तो बहाना भर थी। सवाल रमेश और उसकी गृहस्थी की जो सुविधा असुविधा का था, तो रमेश जो है मोहन को अपनी गृहस्थी की सुविधाओं के लिए यूज कर रहा था, शोषण हो रहा था उसका। मोहन ने परिस्थितियों से समझौता कर लिया। मोहन के पास कोई चारा नहीं रह गया, उसको अपने लिए कुछ आ, बेहतर कर सके या लोगों से बताकर कुछ अपने जीवन में जो हो रहा है उसका कुछ इलाज कर सके, कुछ समझ नहीं आ रहा। उसने अपनी परिस्थितियों से समझौता कर लिया, जैसा चल रहा है जीवन वैसे ही चलाने लगता है, क्योंकि और कोई चारा भी नहीं रह गया था। घर वालों को अपनी वास्तविक स्थिति बतलाकर वह दुखी नहीं करना चाहता था। वंशीधर उसके सुनहरे भविष्य के सपने देख रहा था और घर वालों को मोहन जो है अपनी वास्तविक स्थिति बता भी नहीं पा रहा था, क्योंकि वो दुखी हो जाते। और वहीं गांव में बैठा वंशीधर जो है उसके सुनहरे भविष्य के बारे में अब सपने देख रहा था कि शहर जाके उसका लड़का जो है पढ़ लिख रहा है, अब बड़ा अफसर वो बनने ही वाला है। आठवीं कक्षा की पढ़ाई समाप्त कर छुट्टियों में मोहन गांव आया हुआ था। आठवीं कक्षा की ही बात है कि वो आठवीं कक्षा में पढ़ रहा था जब, तो उसकी पढ़ाई खत्म करके छुट्टियों में ही मोहन जो है गांव आता है। जब वह लौटकर लखनऊ पहुंचा तो उसने अनुभव किया कि रमेश के परिवार के सभी लोग जैसे उसके आगे की पढ़ाई के पक्ष में नहीं है। और इस बारी जब वो गांव से वापस लौटकर लखनऊ पहुंचता है तो रमेश के घर वालों का व्यवहार देखकर उसे ये फील हो जाता है कि अब वो लोग नहीं चाहते कि ये आगे की पढ़ाई करे, बल्कि उसकी घर में ही जो है उसकी सुविधाओं में अपना हाथ और भी ज्यादा बढ़ाए। बात घूम फिर कर जिस ओर से उठती हुई इसी मुद्दे पर जरूर खत्म हो जाती कि हजारों लाखों बी ए एम ए मारे मारे बेकार फिर रहे हैं। मतलब कभी भी कैसे भी कोई बात पढ़ाई लिखाई के लिए उठती तो यही उदाहरण पेश किए जाते हैं कि अरे इतने तो बी ए एम ए मारे मारे फिर रहे हैं, क्या फायदा है पढ़ाई लिखाई का।
और ये कहकर उसके जीवन को बर्बाद करने के एक और तरीके अपनाए जाने लगे। ऐसी पढ़ाई से अच्छा तो आदमी कोई हाथ का काम सीख ले। और फिर उसके बाद ये भी बताया जाता कि इस तरीके की पढ़ाई करने से अच्छा तो कोई हाथ का काम सीख ले, यानी कोई स्किल सीख ले किसी भी तरीके का काम करने की। रमेश ने अपने किसी परिचित के प्रभाव से उसे एक तकनीकी स्कूल में भर्ती करा दिया और इस तरीके से रमेश जो है अपने किसी जान पहचान वाले से मिलकर किसी तकनीकी स्कूल में उसका उसकी भर्ती करा देता है। मोहन की दिनचर्या में कोई विशेष अंतर तो नहीं आता, वह पहले की तरह स्कूल और घरेलू कामकाज में ही व्यस्त रहता था। धीरे धीरे डेढ़ दो साल का यह समय बीत गया और मोहन अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए कारखानों यानी फैक्ट्री वगैरह में काम करने के लिए चक्कर अब लगाने लगता है, क्योंकि पढ़ाई लिखाई तो हुई नहीं। उसको ये उदाहरण पेश किया गया कि लाखों बी ए में मारे मारे फिर रहे हैं और अपनी पहचान के चलते किसी आ, कम किसी तकनीकी स्कूल में उसका एडमिशन करा देता है, भर्ती करा देता है। लेकिन क्या ही फ़ायदा है, क्योंकि जब वो घरेलू कामकाज में ही व्यस्त रहता है तो वो क्या ही सीख रहा होगा। उसके बाद डेढ़ दो साल का टाइम निकलता है और और उसके बाद वो कारखानों और फैक्ट्रियों के चक्कर लगाने लगता है, जिससे कि उसे कुछ वो कमा सके। वंशीधर ने जब भी कोई मोहन के विषय में पूछता तो वे उत्साह के साथ उसकी पढ़ाई की बाबत बताने लगते और मन ही मन उनको विश्वास था कि वो एक दिन बड़ा अफसर बनकर लौटेगा। और उसी तरफ वंशीधर गांव में जब भी उससे कोई मोहन के बारे में पूछता कि वो क्या कर रहा है आजकल, क्या पढ़ रहा है, कहाँ तक पहुंचा, अफसर बनने की के लिए कितना टाइम और रह गया, तो वंशीधर जो है बहक बहक कर अपने बेटे के विषय में बताता कि वो इस तरीके की पढ़ाइयाँ कर रहा है। मनी मन उसको विश्वास भी होता कि वो एक दिन बड़ा अफसर बनकर लौटेगा। लेकिन जब उन्हें वास्तविकता का ज्ञान हुआ तो न सिर्फ गहरा दुख हुआ, बल्कि वे लोगों को अपने स्वप्न भंग की जानकारी देने का साहस भी नहीं जुटा पाए। और जिस दिन उसे अपने बेटे की वास्तविकता का पता लगा कि किस तरीके से वहां जाकर उसके साथ धोखा हुआ है, उसका शोषण हुआ है और उसके मेधावी बालक के साथ क्या-क्या काम हुए हैं, क्या-क्या गलत व्यवहार हुआ है कि उसे घर के कामों में उलझाकर उसको पढ़ाई ना करने देना और उसको कंपनियों फैक्ट्रियों के चक्कर लगाना, ये सब बात सुनने के बाद जो गहरा दुख हुआ और साथ ही उसका जो स्वप्न भंग हुआ उसके बारे में उसे दूसरों से बताने का साहस बिल्कुल भी नहीं हो पाया। धनराम ने भी एक दिन उस उनसे मोहन के बारे में पूछा और एक दिन धनराम भी जो है वंशीधर से आकर मोहन के बारे में पूछता है, क्योंकि धनराम जो कि सहपाठी था वो भी चाहता था और जानता था कि वो इतनी कुशाग्र बुद्धि का बालक है कि कुछ ना कुछ वो जरूर करेगा और अपने जीवन में अफसर बन के वो जरूर लौटेगा। धनराम जो है मोहन के विषय में पूछता है। घास का एक तिनका तोड़कर दांत खोदते उन्होंने बताया, यानी कि एक एक्टिंग करते हुए उन्होंने बताया कि यहाँ पर आप कह सकते हैं कि मोहन के पिता से जब धनराम ने पूछा कि मोहन कर क्या रहा है या उसके विषय में जानकारी लेनी चाहिए तो घास का एक तिनका तोड़कर दांत खोदते हुए उन्होंने बताया कि उसकी सेक्रेटेरिएट में नियुक्ति हो गई है और शीघ्र ही विभागीय परीक्षाएँ देकर वह बड़े पद पर पहुँच जाएगा। धनराम को त्रिलोक सिंह मास्टर की भविष्यवाणी पर पूरा यकीन था और धनराम ने त्रिलोक सिंह मास्टर की भविष्यवाणी को याद रखी हुई थी। उसे पूरा यकीन था कि ऐसा ही होगा, ऐसा ही होना था। उसने सोचा, दांतों के बीच में तिनका दबाकर असत्य भाषण का दोष न लगने का संतोष लेकर वंशीधर आगे बढ़ गए थे। और वंशीधर जो कि वास्तविकता से आ, बहुत ही अच्छी तरीके से रूबरू थे, लेकिन उसके बाद भी इस तरीके की बातों को पेश करना और कहकर अपने उस वक्त के माहौल को अपने तरीके से एडजस्ट करते हुए बातों को अपने तरीके से बताते हुए वहाँ से निकल लेना ही उसे संतुष्टि दे जाता है। धनराम के शब्द मोहन लला बचपन से ही बड़े बुद्धिमान थे, उन्हें बहुत देर तक कचोटते रहे। और जब धनराम जवाब में ये बोलता है कि मोहन लला तो बचपन से बहुत बुद्धिमान थे, ये बात उन्हें बहुत कचोटती है। फिर त्रिलोक सिंह मास्टर की बातों के साथ साथ बचपन से लेकर अब तक के जीवन के कई प्रसंगों पर मोहन और धनराम बातें करते रहे। और अब सीन वहाँ का फिर से वापस लौटता है, जहाँ लंबी बेत वाला हसुआ लेकर जो कुंद हो चुका है, जो पिता बोलते हैं कि अब उनका जर्जर शरीर जो है पुरोहिताई नहीं कर सकता है, उसको सुनकर अनुत्तरित करता हुआ खेतों की जो झाड़ झंखाड़ है उसे साफ करने के पर्पज से अपना हसुआ उठाता है और कुंद होने के कारण धनराम लोहार के यहाँ जाता है उसे शाप कराने के लिए। तो धनराम जो है और मोहन अपने बचपन की उन्हीं स्कूली बातों को छेड़कर उन्हीं बातों में जब मगन हो जाते हैं तो वहां का सीन शुरू होता है। धनराम ने मोहन के हसुए के फाल को बेंत से निकालकर भट्टी में तपाया और मन लगाकर उसकी धार गढ़ दी। और इस तरीके से धनराम जो है मोहन के हसुए को अब ठीक करना शुरू कर देता है। गर्म लोहे को हवा में ठंडा होने में काफी समय लग गया था। धनराम ने उसे वापस बेत पहनाकर मोहन को लौटाते हुए जैसे अपनी भूल चूक के लिए माफी मांगी हो। बेचारे पंडित जी को तो फुर्सत ही नहीं रहती, लेकिन किसी के हाथ भिजवा देते तो मैं तत्काल बना देता। और इस तरीके से धनराम बोलते हैं, धनराम बोलता है मोहन से कि बेचारा बेचारे पंडित जी जो है उन्हें तो बिल्कुल ही फुर्सत नहीं रहती, अगर तुमने किसी के हाथ भिजवा दिया होता तो मैं तत्काल ही बना के दे देता। मोहन ने उत्तर में कुछ नहीं कहा, लेकिन हसुए को हाथ में लेकर फिर वहीं बैठा रहा, जैसे उसे वापस जाने की कोई जल्दी ही ना रही हो। वो वहां बैठा रहा, इस बात पर जोर देते हुए इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि जातिगत भेदभाव जो है वो ब्राह्मण जाति के किसी भी व्यक्ति को अलाउ नहीं करता कि उस एरिया में जाकर वो खड़ा होके ज़्यादा देर तक कॉन्वर्सेशन भी करे या और बैठना तो बहुत बड़ी बात है। लेकिन उन सब चीज़ों को ताक पर रखकर इग्नोर करता हुआ मोहन जो है जाके वहीं बैठता है और हसुए के बारे में देखता सुनता है। मोहन धनराम को काम करते हुए देखता है और धनराम को काम करते हुए देखता हुआ सोचता है और उसी के बाद सामान्य तौर से ब्राह्मण टोले के लोगों का उठना बैठना नहीं होता था। तो सामान्य तौर से ब्राह्मण टोले के जो लोग हैं वो शिल्पकार टोले में उठना बैठना उनका नहीं होता था। किसी कामकाज के सिलसिले में यदि शिल्पकार टोले में आना भी पड़ता तो खड़े खड़े ही बातचीत निपटा ली जाती थी। ब्राह्मण टोले के लोगों को बैठने के लिए कहना भी उनकी मर्यादा के विरुद्ध समझा जाता था। यानी ब्राह्मण टोले का व्यक्ति कोई अगर आ भी रहा है शिल्पकार टोले में तो उनको ये भी हक नहीं है कि उन्हें प्यार से और इज्जत से वो बैठने के लिए भी बोले, ये भी मर्यादा के विरुद्ध समझा जाता था। पिछले कुछ वर्षों से शहर में जा रहे जा रहने के बावजूद मोहन गांव की मान्यताओं से अपरिचित हो ऐसा संभव नहीं था। यानी मोहन जो है गांव की ये जो मान्यताएं हैं उनसे अपरिचित है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, वो सब जानता है। धनराम मन ही मन उसके व्यवहार से असमंजस में पड़ा था। धनराम जो है मोहन को ऐसा करते हुए देखना देख रहा था। क्या करते हुए? उसको उसी टोले में बैठकर अपने हसुए के लिए वो काम कराना, ये सब देखकर धनराम को असमंजस में पड़ा रहा था। लेकिन प्रकट में उसने कुछ नहीं कहा और लेकिन सामने से उसने ना तो कुछ कहा ना बोलने की जरूरत की और अपना काम करता रहा। लोहे की एक मोटी छड़ को भट्टी में गलाकर धनराम गोलाई में मोड़ने की कोशिश कर रहा था। अब लोहे की एक मोटी सी छड़ को लेता है, भट्टी में गलाता है धनराम उसे, जिससे कि उसे गोलाई में मोड़ सके, एक नया आकार दे सके। और ये कोशिश कर ही रहा था। एक हाथ से संडसी पकड़कर जब वह दूसरे हाथ से हथौड़े की चोट मारता तो निहाई पर ठीक घाट में सिरा ना फंसने के कारण लोहा उचित ढंग से मुड़ नहीं पा रहा था। मोहन कुछ देर तक तो उसे इस काम को करते हुए देख रहा था, फिर उसने अपना संकोच त्याग कर फिर मतलब बहुत देर तक मोहन ने धनराम को ये करते हुए देखा और धनराम ये नहीं कर पा रहा था, यानी एक नया आकार उसे नहीं दे पा रहा था लोहे को। ये करता हुआ बहुत देर तक तो देखता रहा, फिर उसके बाद उसने अपना संकोच त्यागा और उसके बाद उसने दूसरी पकड़ से लोहे को स्थिर कर लिया और धनराम के हाथ से हथौड़ा लेकर नपी तुली चोट मारते हुए, नपी तुली यानी अपने जीवन में उसने भी बहुत संघर्ष किए। जब उसका शोषण हो रहा था, पढ़ने लिखने को नहीं मिल रहा था और जब वो फैक्ट्रियों के चक्कर लगा रहा था तो तभी उसने इन सारी चीजों से जूझ रहा था और हथौड़ा लेते ही उसने नपी तुली चोट मारी, अभ्यस्त हाथों से धौकनी फूंक कर लोहे को दोबारा भट्टी में गर्म करते और फिर निहाई पर रखकर उसे ठोकते पीटते सुघड़ गोले का रूप दे डाला।
और उसकी कुशाग्र बुद्धि ने क्या सीख डाला है, ये हमको यहाँ पर दिखता है। मोहन का ये हस्तक्षेप, यानी मोहन जो है धनराम के काम को लेकर हस्तक्षेप करता है एक तरीके से, इतनी फुर्ती और आकस्मिक ढंग से हुआ था कि धनराम को चूक का मौका ही नहीं मिला। वह आवाक यानी एकदम हैरान होकर मोहन की ओर देखता रह जाता है। उसे मोहन की कारीगरी पर उतना आश्चर्य नहीं हुआ जितना पुरोहित खानदान के एक युवक का इस तरह के काम में उसकी भट्टी पर बैठकर हाथ डालने पर हुआ था। यानी धनराम जो है इस तरीके से मोहन का लोहे को गलाकर उसको वो गोलाई देने के काम से आश्चर्यचकित नहीं हुआ जितना कि वो इस बात से हैरान था कि पुरोहित खानदान का एक युवक इस तरह का काम कर रहा है और उसकी भट्टी पर बैठकर हाथ डालने पर हुआ। वह शंकित दृष्टि से इधर उधर देखने लगा। धनराम की संकोच, धनराम की जो संकोच है, असमंजस है और जो धर्म संकट है उसकी स्थिति से उदासीन मोहन संतुष्ट भाव से अपने लोहे के छल्ले की त्रुटिहीन गोलाई को जांच रहा था। और मोहन जो है उस लोहे के छल्ले की जो त्रुटि है उसको पहचानने की कोशिश कर रहा था कि कहीं कुछ आ, कम ज्यादा तो नहीं हुआ है। और धनराम वहीं पर संकोच, असमंजस और धर्म संकट की स्थिति में उदासीन सा दिख रहा था। उसने धनराम की ओर अपनी कारीगरी की स्वीकृति पाने की मुद्रा में देखा। उसने धनराम को इशारों इशारों में अपने की गई कारीगरी को दिखाया और स्वीकृति पाने की मुद्रा में देखा कि ये ठीक हुआ है ना काम। उसकी आंखों में एक सर्जक की चमक थी। सर्जक जो कुछ गढ़ता है, कुछ नया बनाता है। मोहन ने इस वक्त पर एक लोहा जो है तैयार किया था, उसे नया रूप देकर वो इस वक्त पर एक सर्जक है। उसकी आंख में चमक है। चमक यानी कि जब आपने कुछ सीखा होता है और आप उसे बहुत अच्छी तरीके से सीख लेते हैं और अपने तरीके से उसे सफलतापूर्वक कर लेते हैं तो आपकी आंखों में एक चमक आती कि हाँ मैंने सीख लिया और ये मैंने कितनी सक्सेसफुली इसे कर लिया। वही चमक जो है उसकी आंखों में, किसकी? मोहन की आंखों में दिख रही थी। सर्जक की चमक दिख रही थी, जिसमें ना तो स्पर्धा थी यानी कोई कंपटीशन नहीं था, और ना ही किसी प्रकार की हार जीत का भाव, और ना ही कोई हार जीत का भाव रख रहा था इसमें। और इस तरीके से यहाँ पर इस पाठ के चलते बहुत सारी बातें जो है वो खुलकर आई, जिसमें हमने पढ़ा कि यहाँ पर एक मेहनत कश आदमी की बात चर्चा होगी और उसके साथ ही जो सुविधाहीन तबका है उसकी चर्चा होगी, और साथ ही साथ जो जातिगत भेदभाव है उसकी चर्चा होगी। और इस तरीके से वो ये सभी पाठ में हमें देखने को मिलता है कि कहाँ जो कुशाग्र बुद्धि का एक पुरोहित खानदान का बुद्धिमान बालक है उसका शोषण कैसे होता है, और वहीं पर धनराम जो कि उसको किस तरीके से आ, समाज द्वारा जो दी गई चाबुक होती है उसकी मार झेलनी पड़ती है, और बाद में इन सब को ताक पर रखने वाले मोहन का जो व्यवहार है वो देखने को मिलता है।
तो आई होप कि आपको ये चैप्टर जो है बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर इसे शेयर करें और लाइक करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.